सभी भक्तों को राधे राधे, जय श्री राधे। गुरुर् ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर, गुरुर् साक्षात परम ब्रह्म, तस्मै श्री गुरुवे नमः। भगवत प्रेमियों, आज हम अहोई अष्टमी के ऊपर वीडियो बनाने जा रहे हैं। आप वीडियो को अंत तक देखें कि अहोई अष्टमी की कथा क्या है और व्रत कैसे रखते हैं, इस कथा के पीछे क्या पौराणिक पौराणिक कथा है और हमें जल अर्घ कब देना चाहिए, इस व्रत करने से क्या लाभ प्राप्त होते हैं, ये आप हमारी वीडियो अंत तक देखें। और हम वही बातें करेंगे जो शास्त्रोचित हैं, जो पौराणिक कथा हैं। और मैं निवेदन करता हूं आपसे कि हमारे YouTube channel Shri Narayan Prasadam को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि आपको आने वाला नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। हम हर त्यौहार के विषय में अग्रिम जानकारी देते रहते हैं। और जो दानवीर दाता हैं, जो इच्छुक दान करने वाले हैं, हमने अपने थिम्बल पर क्यूआर कोड भी लगा दिया है। जो इच्छुक दानी दाता है वो अपने इच्छा से दान भी कर सकते हैं। कई बार देखा जाता है कि लोग फ्लैटों में रहते हैं, पंडित जी नहीं मिलते हैं कि हम दान करें तो किसको करें, तो आप अपनी इच्छा अनुसार दान कर सकते हैं। हमने थिम्बल पर क्यूआर कोड लगा रखा है। मैं कथा प्रारंभ करता हूँ। ये कथा 5 नवंबर की है, 5 नवंबर 2023 रविवार। ये अहोई अष्टमी की हम कैसे तैयारी करें। कार्तिकेय कृष्ण पक्ष की अष्टमी अहोई अष्टमी व्रत करते हैं। जिस बार की बड़ी दीपावली होती है उसी बार को अहोई अष्टमी का व्रत करते हैं। पहले दीवार पर अहोई काटते हैं, फिर दो घड़ मोली बांधकर रोली से सातिया करके जल भरकर अहोई के सामने रखते हैं। दोनों तोगड़ पर पांच पांच पतासे या पूड़े वह पांच पांच सिगाड़े रखते हैं। ओही के दोनों सिरों पर आटे से नाले नाले की माला लगाते हैं। बीच में आटे से ही एक रुपया भी चिपका देते हैं। दोनों तोगड़ की को चांदी की माला स्याही व मनकों वाली बना पहनाते हैं। दोगड़ के आगे गेहूं की ढेरी लगाते हैं। ढेरी पर एक तेल का दीपक जगा जलाते हैं। एक लोटा जल भरकर रखते हैं। मोली बांधकर सतिया करके अपने माथे पर भी टिक्की लगाते हैं। फिर अहोई के आगे बैठकर हाथ में गेहूं के सात दाने लेकर और कहानी सुनकर गेहूं से धोख मारते हैं। फिर विनायक बाबा की कहानी भी कहते हैं, विनायक बाबा गणेश जी की कहानी भी कहते हैं।
तारे देखकर तारों को अर्घ देते हैं। चौदह पूड़े या गुलगुले या गुलाब जामुन फल रुपया रखकर बयाना निकालते हैं। पानी गमले में देते हैं, फिर व्रत खोलते हैं। बयाना चावल चीनी को भी मीस कर सकते हैं। तो उद्यापन के लिए जिस वर्ष घर में लड़का हो या लड़की का ब्याह हो होए तो उस वर्ष चौदह बहू, चौदह बेटे, चार हाथ व चार पैर बनाते हैं। दोगड़ दो दो ही होती हैं। माला में दो मन के नए डलवा लेते हैं। उद्यापन के नाम के पूड़े या गुलाब जामुन, सास की साड़ी, ब्लाउज, पैर पढ़ाई के रुपये पल्ले में बांधकर बयाना मिंसते हैं, मनसते हैं। इस वर्ष दो बयाने निकालते हैं, एक प्रतिवर्ष वाला और एक उद्यापन वाला विशेष बयाना है। ये हुई अहोई अष्टमी की विधि। अब हम आपको अहोई अष्टमी की कथा सुनाने जा रहे हैं। माताएँ ध्यानपूर्वक सुने। ये कथा अपनी संतान को सुख पहुंचाने के लिए होती है, जिससे कि हमारी संतान को कोई कष्ट बाधा नहीं आए। तो आप ये कथा माताएँ ध्यानपूर्वक सुने। एक साहूकार था जिसके सात बेटे बहुएं और एक बेटी थी। कार्तिक के महीने में दिवाली से पहले अष्टमी को अपने मकान की लिपाई पुताई करने के लिए सातों बहुएं अपनी इकलौती ननद के साथ जंगल में जाकर खदान में मिट्टी खोद रही थी। वहाँ पर स्याहू की मान थी। मिट्टी खोदते समय ननद के हाथ से कुदाली स्याहू के बच्चे को लग गई। एक स्याहू एक पक्षी होता है, उसको लग गई, वह तुरंत मर गया। इससे स्याहू माता बहुत नाराज हो गई और बोली कि मैं तेरी कोख बांधूंगी। ननद अपनी सातों भाभियों से बोली कि तुम में से कोई अपनी कोख बंधवा ले। तब छह भाभियों ने अपनी कोख बंधवाने से इनकार कर दिया। माताएं कोख बंधवाने का भी काम कुछ लेडीजें करती हैं जो गलत चाहती हैं, उनका भला तो नहीं होता है, हैं? कोख बंधवाने का काम कभी नहीं करना चाहिए। अगर बच्चा नहीं हो रहा है तो हो जाएगा, भगवान पर विश्वास रखें और कथा को ध्यानपूर्वक। ननद अपनी सातों भाभियों से बोली, तुम में से कोई अपनी कोख बंधवा लो। तब छह भाभियों ने अपनी कोख बांधने से इनकार कर दिया, परंतु छोटी भाभी सोचने लगी कि यदि मैंने भी अपनी कोख नहीं बंधवाई तो सासू जी नाराज होंगी। यह सोचकर ननद के बदले में छोटी भाभी ने अपनी कोख बंधवा ली। इसके बाद छोटी बहू के जो बच्चा होता वह सात दिन का होकर मर जाता। एक दिन उसने पंडित जी को बुलाकर पूछा कि मेरी संतान सातवें दिन मर जाती है, इसके लिए मैं क्या करूं? तब पंडित जी ने कहा, तुम सुरही गाय की सेवा करो। सुरही गाय स्याहू माता की भाईली है, वह तेरी कोख खुलवा देगी, तब ही तेरा बच्चा जिएगा।
अब वह बहुत जल्दी उठकर चुपचाप सुरही गाय के नीचे साफ सफाई कराती। गाय एक पैर से लंगड़ी थी। गौ माता बोली कि हर रोज उठकर कौन मेरी सेवा कर रहा है, मैं आज देखूंगी। गौ माता खूब सवेरे उठी तो क्या देखती है कि साहूकार के बेटे की बहू उसके नीचे साफ सफाई कर रही है। गौ माता बहू से बोली कि क्या मांगती है? साहूकार की बहू बोली कि स्याहू माता तुम्हारी भाईली है और उसने मेरी कोख बांध रखी है, मेरी कोख खुलवा दो। गौ माता ने कहा कि अच्छा। गौ माता साहूकार की बहू को अपनी भाईली के पास लेकर चली। रास्ते में कड़ी धूप थी, वे दोनों एक पेड़ के नीचे बैठ गईं। थोड़ी देर में एक सांप आया, उसी पेड़ पर गरुड़ पक्षिणी के बच्चे को डसने लगा। साहूकार की बहू ने सांप ढाल के नीचे दबा दिया और बच्चे को बचा लिया। थोड़ी देर में गरुड़ पंक्षिणी आई तो वहाँ खून देखकर साहूकार की बहू को चोंच मारने लगी। साहूकार की बहू ने कहा कि मैंने तेरे बच्चे को नहीं मारा, बल्कि सांप तेरे बच्चे का मारने आया था, मैंने तो उससे तेरे बच्चे की रक्षा की थी। यह सुनकर गरुड़ पंक्षिणी बोली कि मांग तू क्या मांगती है? वह बोली, सात समुद्र पार स्याहू माता रहती है, हमें तुम उसके पास पहुंचा दो। गरुड़ पक्षिणी ने दोनों को अपनी पीठ पर बैठाकर स्याहू माता के पास पहुंचा दिया। स्याहू माता उनको देखकर बोली कि आ बहन, बहुत दिनों से बहुत दिनों में आई है। बातें करते हैं समय स्याहू मा बातें करते समय स्याहू माता ने बीच में कहा कि बहने में बहन मेरे सिर में जुएं पड़ गई हैं। सुराही के कहने पर साहूकार की बहू ने उसके सिर की सारी जुएं निकाल दिए निकाल दी। इस पर स्याहू माता ने प्रसन्न होकर कहा, तूने मेरे सिर में बहुत सलाई फेरी है, इसीलिए तेरे सात बेटे और सात बहू होंगे। वह बोली, मेरे तो एक भी बेटा नहीं, सात बेटे कहाँ से होंगे? स्याहू माता बोली, वचन दिया है, वचन से फिरूं तो धोबी की कुंड पर कंकड़ी हूँ। साहूकार की बहू बोली कि तूने तो मुझे ठग लिया, मैं तेरी कोख खोलती तो नहीं थी, पर अब खोलनी पड़ेगी। तेरे घर पर तुझे सात बेटे सात बहुएं मिलेंगी, तू जाकर सात उद्यापन करियो, सात होई बनाकर सात कढ़ाई करियो। वह लौटकर घर आई, वहाँ देखा कि सात बेटे सात बहू बैठी हैं। उसने सात अहुई बनाई, सात उद्यापन किए, सात कढ़ाई करी। शाम के समय जेठानियों आपस में कहने लगी कि जल्दी जल्दी धोख पूजा कर लो, कहीं छोटी बच छोटी बच्चों का याद करके रोने लगे। थोड़ी देर में उन्होंने अपने बच्चों से कहा, अपनी चाची के घर जाकर देखकर आओ कि आज वह अभी तक रोई क्यों नहीं। बच्चों ने आकर कहा कि चाची तो कोई होई बना रही है, खूब उद्यापन हो रहा है। यह सुनते ही जेठानियाँ दौड़ी दौड़ी वहाँ आई और आकर कहने लगी कि तूने कोख कैसे खुलवाई? उसने कहा कि तुमने तो कोख बंधवाई नहीं थी, सो मैंने कोख बंधवा ली थी, परंतु अब स्याहू माता ने दया करके मेरी कोख खोल दी है। स्याहू माता जैसे साहूकार के बेटे की बहू की कोख खोली, वैसे ही हमारी सब परिवार की बहुएं की कोख खोलती जाना। कहता कहता कि सुनता की हुंकार भरता की। इसके बाद विनायक जी की कहानी भी कह सुनते हैं। अब हम आगे विनायक जी की कहानी कहते हैं। इसका फल जो है, जो सुनता है, जो कहता है, हुंकार भरता है, उस सब की इच्छाएं पूरी होती हैं। अब हम विनायक जी गणेश जी की कहानी कहते हैं। विनायक जी की कहानी इस प्रकार है। एक विराय एक बार विनायक जी महाराज एक चुटकी में चावल और एक दूध में एक एक में दूध लेकर घूम रहे थे और कह रहे थे कि कोई मेरी खीर बना दे। एक बुढ़िया माई बोली कि ला मैं खीर बना दूं। वह एक कटोरा ले आई। तब विनायक जी विनायक जी बोले कि बुढ़िया माई कटोरा क्यों लाई है, भोगना भगोना लाकर क्यों ना चढ़ा दे। तब भगोना लेकर आई। बुढ़िया माई बोली कि इतने बड़े भगोने का क्या करेगा, कटोरा ही बहुत है। विनायक जी ने कहा कि तू चढ़ा कर तो देख। बुढ़िया माई ने भगोना चढ़ा दिया और चढ़ाते ही वह दूध से भर गया। फिर विनायक जी ने कहा कि मैं बाहर जाकर आता हूँ, तो खीर बनाकर रखियो। खीर बनाकर तैयार हो गई, परंतु विनायक जी महाराज नहीं आए तो बुढ़िया माई का मन ललचा गया और तब वह दरवाज़ा बंद करके खीर खाने लगी और बोली कि विनायक जी महाराज भोग लगाओ और खीर खाने लगी। इतने में विनायक जी आए और बोले, बुढ़िया माई खीर बना ली। बुढ़िया बोली, हाँ आकर जीम लो। विनायक जी बोले, मैंने तो जीम लिया, अब जब तू जीमने लगी तभी मैंने भोग लगा लिया था। तब बुढ़िया माई बोली कि तुमने तो मेरा पर्दा हटा दिया, परंतु किसी और का पर्दा मत हटाना। तब विनायक जी महाराज ने खूब धन दौलत भर दिया। हे विनायक जी महाराज, जैसा बुढ़िया माई को दिया वैसा कहते सुनते अपने सब परिवार को देना। इस तरह से ये अहोई अष्टमी की कथा संपूर्ण हुई। भक्तों, मैं फिर पुनः निवेदन करता हूँ कि आप हमारे YouTube channel Shri Narayan Prasadam को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि आपको अगले हर त्यौहार की जानकारी प्राप्त हो सके। मैं विदा लेता हूँ। राधे राधे, जय श्री राधे।